हेलो दोस्तों, मैं मनीष चौहान और आप देख रहे हैं ABNN TV। वैसे तो इस समय कोरोना को लेकर जो माहौल हर जगह बना हुआ है वो काफ़ी डराने वाला है, पर आज मेरे पास आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है। अब आपको कोरोना टेस्टिंग के लिए लाइन में नहीं लगना होगा और ना ही कोई स्टिक अपनी नाक और मुंह में लेने की ज़रूरत पड़ेगी। कोरोना के इस काल में कोरोना वायरस को पहचानने के लिए अब इंसान के सबसे वफादार दोस्त का सहारा लिया जाएगा। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ डॉग्स की, जिन्हें अब एक और नई जिम्मेदारी मिल गई है। सेना के वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि तमिलनाडु से आने वाली प्रजाति के दो डॉग्स को पसीने और टॉयलेट के नमूनों को सुंघाकर कोरोना का पता लगाने की ट्रेनिंग दी गई है। वास्तविक नमूनों का इस्तेमाल करके दिल्ली छावनी के सैन्य पशु चिकित्सा में इनकी काबिलियत का प्रदर्शन किया गया। इन डॉग्स का नाम जया और कैप्सर है। विशेषज्ञों का कहना है कि डॉग्स द्वारा संक्रमण का पता तुरंत लगाया जा सकता है, जबकि जांच में ज़्यादा समय लगता है। डॉग्स की इस क्षमता का पता चलने के बाद दुबई और स्विट्जरलैंड जैसे देशों ने संक्रमण की पहचान के लिए डॉग्स को ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया है। विशेषज्ञों का मानना है कि अगर यह तकनीक सफल होती है तो इससे संक्रमण के प्रयास को रोकने में मदद मिलेगी। उन्होंने बताया कि ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, जर्मनी और अमेरिका जैसे देशों में पहले ही कोरोना का पता लगाने के लिए डॉग्स को ट्रेन किया गया है। विदेशों में पहले भी मलेरिया और मधुमेह जैसे रोगों का पता लगाने में इनका इस्तेमाल किया जाता था। हालांकि भारत में पहली बार चिकित्सा संबंधित जानकारियों का पता लगाने के लिए इन डॉग्स का उपयोग किया जाएगा। आप लोगों ने भी डॉग्स को बॉम्ब और टेररिस्टों को ढूंढते हुए देखा होगा, पर अब वो कोरोना वायरस को ढूंढेंगे। ये काफ़ी मज़ेदार भी होने वाला है। तो ऐसी ही कुछ मज़ेदार खबरों के लिए बने रहिए ABNN TV के साथ।